स्वागत नहीं करोगे हमारा? अरे भाई इतना बढ़िया समरी लाया हूं, स्वागत तो बनता है बॉस। इस वीडियो के अंदर हम क्या डिस्कस करेंगे, fr में बहुत सारी जगह पे ना मेजर करने वाली चीजें आती है, जैसे इन्वेंट्री को किस पे मेजर करना है, पीपी को किस पे मेजर करना है, कब कॉस्ट यूज करना है, कब एनआरवी यूज करना है, कब फेयर वैल्यू यूज करना है, कब fair value less cost to sale use करना है। एक कंफ्यूजन बड़ा होता था, है ना। काफी बच्चे मुझे बोल रहे थे समरी बना के दे दो, तो मैंने सोचा बनाई देते समरी, है ना। तो मैंने वो समरी बना के दिया है। इसमें मैंने फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट भी इंक्लूड किया है कि कब हमको फेयर वैल्यू कंप्यूट करना है, कब अज्यूम करना है, है ना। इसमें मैंने बिजनेस कॉम्बिनेशन भी इंक्लूड किया है, कब पीसी आपको फेयर वैल्यू पे देना है, कब पीसी आपको फेस वैल्यू पे देना है। तो ऐसे जहां जहां मेरे को लगता था ना कि आपको कंफ्यूजन हो सकता है कैलकुलेशन को लेकर, वो मैंने इंक्लूड करने का ट्राई किया है। तो मैं पहले ही क्लैरिफाई कर दूं, मैंने सारे इंडेक्स को समराइज नहीं किया इधर। जो इंडेक्स में कैलकुलेशन वाला पार्ट था, जहां मेजर करना है किसी वैल्यू के ऊपर, जहां कंफ्यूजन हो सकता है, वो मैंने समराइज करने का कोशिश किया है, ठीक है। तो लिखने का जरूरत नहीं है, ये फाइल में डाल दूंगा Telegram के ऊपर, आपको मजा आ जाएगा। सिर्फ ज्वाइन करना है और डाउनलोड करना है, ठीक है, प्रिंट लेकर रख लेना। बट इस वीडियो के अंदर मैं एक बार डिस्कस भी करूंगा सारे इंडेक्स के जो मेजरमेंट समरी है वो। वैसे तो जो मैंने लिख रखा है वो एकदम सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, एक बार अगर fr पढ़ा हुआ रहेगा तो समझ जाएगा। बट मैं चाहता हूं कि एक दस मिनट के अंदर अपन सब गो थ्रू कर लेंगे ना, तो क्या कुछ चीज आपको समझ नहीं आई तो वीडियो देख के समझ जाएगी आपको, ठीक है। तो देर किस बात की, फटाफट से शुरू करते हैं, आ जाओ इन थ्री टू वन एंड गो। सबसे पहले सब्सक्राइब करना <laughs> सबसे पहले सब्सक्राइब किए बिना देखना मत वीडियो, देखिए सबसे पहले सब्सक्राइब करो। अब आओ, हाँ, अब सबसे पहले इंडेक्स टू इन्वेंट्री, मैं वैसे सीक्वेंसिंग वाइज गया हूँ, ठीक है, जो नंबर पहला है उसको मैंने पहले उठाया हुआ है। तो इंडेक्स टू इन्वेंट्री, इन्वेंट्री को अपन किस पे मेजर करते हैं, कॉस्ट या एनआरवी व्हिचएवर इज लोअर, बड़ा सा इजी है, सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है। फिर आएगा इंडेक्स सिक्सटीन पीपी। पीपी में अपने पास दो दिन पे मेजर करने की बातें होती है। एक होता है इनिशियल मेजरमेंट, जिसको बोलते हैं डे वन पे किस पे मेजर करेंगे। तो डे वन पे मेजर मतलब जब पीपी आपने खरीदा उस दिन पे तो आप कॉस्ट पे मेजर करते हो। फिर बात करते हैं हम ईयर एंड पे, एवरी ईयर एंड पे पीपी को किस पे मेजर करेंगे, तो कॉस्ट या फेयर वैल्यू, कंपनी की चॉइस है, कंपनी दोनों में से कोई मेथड चूज कर सकती है, ठीक है। अब सिक्सटीन के बाद आइडियली हमको थर्टी एट की बात करनी चाहिए, तो पहले उसकी बात करूंगा, फिर थर्टी सिक्स पर बाद में आता हूं। Thirty eight intangible asset, same like PP, initial measurement, subsequent measurement. Initially आप कॉस्ट पर रखोगे, जिस दिन खरीद के लाओगे इंटेंजिबल को सेल्फ कंस्ट्रक्ट करोगे, जो भी है कॉस्ट पर रखोगे। सब्सिक्वेंट मेजरमेंट आप रखोगे कॉस्ट या फिर फेयर वैल्यू पे। लेकिन यहां एक कैच है, यहां भी कंपनी की चॉइस है, कोई भी मेथड चूज करो, लेकिन यहां एक कैच है। कैच ये है कि जब आप फेयर वैल्यू मेथड चूज करोगे तो this fair value should be obtained from active market, active market की फेयर वैल्यू होनी चाहिए, ठीक है, ध्यान रखना। उसके अलावा एक और चीज है, अगर आपने कोई भी असेट्स बिजनेस कॉम्बिनेशन में एक्वायर किया है तो आप उसको कॉस्ट पे नहीं, आप उसको फेयर वैल्यू पे रिकॉर्ड करोगे, मतलब वो फेयर वैल्यू कॉस्ट बन जाएगी आपकी, वो चीज तो बिजनेस कॉम्बिनेशन में आ जाएगी। वैसे एनीवेज सबको क्लियर है वाला पार्ट, ये ध्यान रखना कि ये वाला जो एक्सेप्शन है ये पीपी में नहीं था, ये सिर्फ थर्टी एट के अंदर है, ठीक है। उसके बाद हम आएंगे फोर्टी पे, that is investment property. Again इस पे भी दो दिन पे मेजर करने की बात है, इनिशियली भी कॉस्ट, यहां चेंज किया है, सब्सिक्वेंटली भी कॉस्ट पे ही है, यहां दो मेथड नहीं अपने पास, तो यहां सब्सिक्वेंटली कॉस्ट पे रखोगे। हाँ, अगर आपसे कोई पूछे फेयर वैल्यू जरूरी है क्या, तो बोलने का हाँ चाहिए fair value, but only for disclosure purpose. तो इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी कभी फेयर वैल्यू पे होती नहीं है, ढूंढते ओनली फॉर डिस्क्लोजर पर्पस, ठीक है। अब मैं ये आपसे मैंने बात की 16, 38, 40 की, अब मैं इंपेयरमेंट की बात करूंगा 36, ठीक है। अब इन तीन असेट का अगर इंपेयरमेंट होता है तो इंपेयरमेंट आप कैसे चेक करोगे? दो अमाउंट कंप्यूट करने का, एक कैरिंग अमाउंट और एक रिकवरेबल अमाउंट, ठीक है। कैरिंग अमाउंट तो कैसे मिलेगा? बैलेंस शीट वैल्यू होता है कैरिंग अमाउंट। रिकवरेबल अमाउंट कैसे मिलेगा? दो वैल्यू ढूंढना, एक वैल्यू इन यूज और एक fair value less cost to sale. आज के बाद मैं शॉर्ट फॉर्म में इसको बोलता हूं F V L C T S, है ना। वैल्यू इन यूज कैसे मिलता है? Present value of future cash flows. Fair value less cost to sale कैसे मिलता है? Fair value minus cost to sale, है ना। ये दोनों में से विच एवर इज हायर है इसको आप बोलोगे रिकवरेबल अमाउंट, ठीक है। <coughs> Now if your carrying amount exceeds recoverable amount, मतलब अगर आपका कैरिंग अमाउंट 100 है लेकिन आप रिकवर 80 ही करने वाले हो तो इंपेयरमेंट लॉस हो गया, ध्यान रखना। बट अगर वाइस वर्सा है, रिकवरेबल ज्यादा है, कैरिंग अमाउंट कम है, तो कोई इंपेयरमेंट लॉस नहीं है, ठीक है। ऑफकोर्स रिवर्सल भी परमिटेड है IND AS के अंदर, वो रिवर्सल वाली बातें 36 में आपने देखी होगी, ठीक है। क्लियर सर, आगे बढ़ जाते हैं। उसके बाद आएगा, अ, IND AS 41 एग्रीकल्चर, ठीक है। अगर आपके पास कोई भी एग्रीकल्चर असेट्स है तो एग्रीकल्चर वाले में दो असेट्स कवर्ड है ब्रॉडली, एक है बायोलॉजिकल असेट्स, है ना, मतलब जो, अ, प्लांट एंड एनिमल्स होते हैं वो। तो अगर आपके पास कोई बायोलॉजिकल असेट है तो उसको आप मेजर करोगे F E L C T S पे, बट यहाँ एक एक्सेप्शन अवेलेबल है कि अगर F E L C T S आपके ऊपर नहीं मिलती है तो आप कॉस्ट पे रख सकते हो इसको। उसके अलावा है agriculture produce at the point of harvest, है ना, at the point of harvest तक वो 41 में रहता है, after the point of harvest वो IND AS 2 में चला जाता है, ठीक है। तो अगर आपके पास agriculture produce at the point of harvest तक है तो उसको आप F E L C T S पे रखोगे। यहां ये वाला एक्सेप्शन अवेलेबल नहीं है, मतलब बायोलॉजिकल असेट में जो एक्सेप्शन था ना कि F E L C T S नहीं मिलता तो कॉस्ट पे रख लो, ये वाला exception is not applicable for agriculture produce at the point of harvest. Clear है वाला पार्ट, सिंपल, ठीक है सर। ये 41 की बात कर ली, ठीक है। अब मैं एक बार 105 की बात कर लेता हूँ, 102 पे आता हूँ मैं। 105 मतलब एनसीए हेल्ड फॉर सेल, मतलब non current asset held for sale. इसमें भी हम नॉर्मली 16, 38, 40 वाले असेट्स की बात कर रहे होते हैं। तो अगर आपके पास कोई भी non current asset held for sale है तो आप उसको रखते हो कैरिंग अमाउंट या F E L C T S whichever is lower. और ध्यान रखना जिस दिन आप इस IND AS में आ गए उस दिन से आप डेप्रीसिएशन चार्ज करना बंद कर देना, ठीक है। तो आपको चाहिए तो मैं लिख भी देता हूँ, जिस दिन आप 105 में आ गए डेप्रीसिएशन स्टॉप्स, ठीक है। ये बात आप ध्यान रखना, क्लियर है वाला पार्ट, ठीक है। तो ये मैंने आपको मेनली ये काम किसके लिए आता है, जो असेट बेस्ड IND AS है, ठीक है, जैसे 16, 38, 40, 36, 105, 2, है ना, 41, ये सब, तो इसकी बात हो गई, ठीक है। अब मैं आता हूँ शेयर बेस्ड पेमेंट के ऊपर। शेयर बेस्ड पेमेंट में ब्रॉडली दो कैटेगरी होती है, एक इक्विटी सेटल्ड और एक कैश सेटल्ड, ठीक है। अगर आपका शेयर बेस्ड पेमेंट है इक्विटी सेटल्ड तो उसमें आप जो फेयर वैल्यू कंसिडर करते हो वो ग्रांट डेट वाली कंसिडर करना। लेकिन अगर आपका शेयर बेस्ड पेमेंट है कैश सेटल्ड वाला, है ना, तो उस केस में fair value at each year end वाली कंसिडर करना, ठीक है, ध्यान रखना। ओके, ये हो गया अपना शेयर बेस्ड पेमेंट। तो आई होप आपको यहां तक समझ आ रहेगा। ध्यान रखना मैं आप रिवाइज करवा रहा हूं, मेरा फोकस समझाने पे नहीं कि ये क्यों लिया, मैं बता रहा हूं ऐसा होता है, ध्यान रखना, ठीक है। Now let's move on towards financial instruments. अब फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट में ब्रॉडली बेसिक चीज याद रखना, अगर तीन टाइप के क्वेश्चन है, एक सी एफ आई, सी एफ आई मतलब कंपाउंड फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट, या फिर रिलेशनशिप वाला क्वेश्चन जिधर parent subsidiary, employer employee, lessor lessee, ये रिलेशनशिप दिखती है। या फिर ऐसा बोला है कि fair value is based on level 1 input. अगर ये तीन में से कोई भी टाइप का क्वेश्चन है तो आपको फेयर वैल्यू कंप्यूट करना है। कैसे कंप्यूट करोगे? Fair value is equal to present value of future cash flows discounted at EIR, effective interest rate, जिसको आप प्यार से मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट भी कह सकते हो, ठीक है, ध्यान रखना। तो आप बेसिकली फेयर वैल्यू कंप्यूट करोगे, ढूंढना पड़ेगा, फ्यूचर कैश फ्लोज लोगे, डिस्काउंट करोगे, मिलेगी फेयर वैल्यू। अगर ये तीन में से कोई भी चीज क्वेश्चन में एग्जिस्ट नहीं करती है तो उसको बोलते हैं any other question apart from above. उस केस में आप फेयर वैल्यू को ही ट्रांजैक्शन प्राइस कंसिडर कर सकते हो। What is the meaning of transaction price? जो डे जीरो का आपका कैश फ्लो होता है उसको बोलते हैं ट्रांजैक्शन प्राइस। मतलब सपोज आपने लोन लिया टेन सी आर का, तो ten C R is your transaction price, क्योंकि डे वन पे आपको टेन सी आर का लोन मिला है, उसी को आप फेयर वैल्यू मान लेना, ठीक है। अगर ये तीन में से कोई भी केस में फॉल नहीं करता है तो क्लियर है वाला पार्ट, ठीक है। अब इसमें एक और बात ध्यान रखना, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट वाले क्वेश्चन में कभी-कभी ट्रांजैक्शन कॉस्ट की बात भी होती है, जो अपन loan raising fees, processing fees वगैरह इंकर करते हैं वो। तो अगर कोई भी ट्रांजैक्शन कॉस्ट है तो उसको आप in case of financial asset fair value में ऐड करते हो। अगर ट्रांजैक्शन कॉस्ट इंकर किया है in case of a financial liability तो आप लेस करते हो फेयर वैल्यू से, ध्यान रखना, जो भी फाइनेंशियल लायबिलिटी की फेयर वैल्यू उससे माइनस करना इन केस ऑफ एफएल, ठीक है। एक और चीज, अगर आप एफवीटीपीएल मेथड यूज करते हो फॉर अ फाइनेंशियल एसेट और फाइनेंशियल लायबिलिटी, एफवीटीपीएल मतलब fair value through profit and loss, अगर आप ये मेथड यूज कर रहे हो तो ट्रांजैक्शन कॉस्ट आपका यहां से एडजस्ट नहीं होगा फेयर वैल्यू से, उस केस में ट्रांजैक्शन कॉस्ट डायरेक्टली जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर ऑन डे वन ओनली, ठीक है, ध्यान रखना। तो ये बेसिक फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट के रिगार्डिंग है, ठीक है। मैं बता रहा हूँ आपको फटाफट फटाफट सुनते हुए चलो, अगर जहां आपको लगे ना वापस स्लोनेस चाहिए, मस्त वीडियो से, आ, वीडियो देखने के बाद आप डाउनलोड करना फाइल और आराम से सुन लेना, कोई टेंशन नहीं है, देख लेना वापस से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आई होप ये हेल्पफुल है आपके लिए, ठीक है, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट का। उसके बाद हो गया ये बेसिक बेसिक बात की मैंने। फिर आऊंगा 103 बिजनेस कॉम्बिनेशन के ऊपर, ठीक है। अब बिजनेस कॉम्बिनेशन में सबसे पहले नॉर्मल टाइप का बिजनेस कॉम्बिनेशन, जहां ना कॉमन कंट्रोल, ना रिवर्स एक्विजिशन, ना डीमर्जर, कुछ नहीं, नॉर्मल क्वेश्चन, उसको बोलते हैं एक्विजिशन मेथड। छह स्टेप यूज करते हैं, पता है ना, step 1, step 2, step 3, step 4, step 5, step 6। Step 1 identifying the acquirer, date of acquisition, PC, I N A, NCI, goodwill, याद है, ठीक है। तो अगर नॉर्मल मेथड यूज कर रहे हो तो जब पीसी दोगे, अगर शेयर्स, असेट, डिबेंचर वगैरह कुछ दिया तो फेयर वैल्यू पे दे देना। डेफर्ड कंसिडरेशन है तो प्रेजेंट वैल्यू पे कंसिडर करना। कंटिंजेंट कंसिडरेशन है तो फेयर वैल्यू पे कंसिडर करना। और इसमें प्री वाला एसबीपी भी आ सकता है, प्री कॉम्बिनेशन एसबीपी अवार्ड, ठीक है। मतलब पीसी आप फेयर वैल्यू वगैरह पे दोगे, डेफर्ड को आपसे प्रेजेंट वैल्यू पे देना। जब इस मेथड में आप आईएनए टेक ओवर करोगे तो आईएनए आप फेयर वैल्यू पे टेक ओवर करोगे। और इस मेथड में जब डिफरेंस आएगा तो डेबिट साइड में डिफरेंस आया तो गुडविल, क्रेडिट साइड में आया तो GBP, that is gain on bargain purchase. Ultimately ये कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर होता है अदर इक्विटी के अंदर। क्लियर, ठीक है। अब अगर आपका जो केस है वो कॉमन कंट्रोल वाला क्वेश्चन है, कॉमन कंट्रोल मतलब पता है ना, before and after ultimate controlling party still the same. अगर आपका कॉमन कंट्रोल वाला केस है तो उस केस में जब आप पीसी देते हो, नॉर्मली 99% इसमें पीसी शेयर्स में जाएगा।
तो जब पीसी आपने शेयर्स में दिया है तो आप पीसी शेयर्स में जब दोगे तो फेयर वैल्यू नहीं फेस वैल्यू पे इशू करना, ठीक है। सर शेयर्स के अलावा कोई पीसी दिया तो रेयर है, नॉर्मली नहीं आता कॉमन कंट्रोल में, बट एग्जाम में आ गया तो फिर नॉर्मल लॉजिक लगा देना बाकी चीजों में जो आपने बाकी पीसी दिया है apart from shares, but shares दिया तो नॉर्मल वैल्यू पे देना। उसके अलावा जब आईएनए टेक ओवर करोगे in case of common control, book value पे टेक ओवर करना, और कॉमन कंट्रोल वाले केस में आप रिजर्व्स भी टेक ओवर करना, ठीक है, किसके, एक्वायरी के रिजर्व्स भी टेक ओवर करना। यहां जब डिफरेंस आएगा तो डेबिट साइड में आए या क्रेडिट साइड में आए, डिफरेंस कैपिटल रिजर्व में ही जाएगा, ठीक है। अब डीमर्जर की बात करता हूं तो डीमर्जर में दो केस है, एक demerger not under common control और एक डीमर्जर अंडर कॉमन कंट्रोल, ठीक है। एक demerger not under common control और एक डीमर्जर अंडर कॉमन कंट्रोल। अब एक बात ध्यान रखना, मालूम कैसे पड़ेगा कौन सा वाला डीमर्जर है, दो हिंट दिए थे मैंने आपको, बराबर। एक तो पुराने कंपनी में होना चाहिए मेजर शेयर होल्डर, सेकंड जब नया कंपनी ने पीसी दिया तो पीसी शेयर्स में देना चाहिए। अगर ये दोनों कंडीशन मीट हो गया तो डीमर्जर अंडर कॉमन कंट्रोल, वो लिखा नहीं है बट आपको नोट्स वगैरह में मिल जाएगा, ठीक है। अगर दोनों में से एक भी कंडीशन मीट नहीं हुई तो demerger not under common control. अब अगर demerger not under common control है तो एक्वायरर के बुक्स में क्या करना है? नॉर्मल डीमर्जर है मतलब नॉट अंडर कॉमन कंट्रोल, तो एक्वायरर मतलब जो परचेजिंग कंपनी वो क्या करेगा, नॉर्मल नॉर्मल चीजें करेगा। PC same like acquisition method, जो भी पीसी आपने दिया सब फेयर वैल्यू पे वगैरह पे दे देना। आईएनए जब टेक ओवर करेगा तो आप फेयर वैल्यू पे टेक ओवर करना, ठीक है, और डिफरेंस आएगा तो गुडविल जीबीपी में रिकॉर्ड करना। मतलब अगर demerger not under common control है तो नॉर्मल जो अपन अकाउंटिंग करता है एक्विजिशन मेथड की, वही लॉजिक लगाना है आपको, ठीक है। लेकिन अगर डीमर्जर अंडर कॉमन कंट्रोल है तो जब वो बोलता है अंडर कॉमन कंट्रोल हूं मैं, तो पीसी आप फेस वैल्यू पे दोगे, आईएनए आप बुक वैल्यू पे लोगे, और डिफरेंस इस केस में क्योंकि कॉमन कंट्रोल वाला है तो डिफरेंस आएगा कैपिटल रिजर्व के अंदर। अब डी मर्जर में नॉर्मली कंफ्यूजन कहाँ था रिजर्व्स को लेकर, याद रखना डी मर्जर में रिजर्व्स का भी टेक ओवर करना ही मत, वो नॉट अंडर कॉमन कंट्रोल हो या अंडर कॉमन कंट्रोल हो, ठीक है। मैं इससे बेस्ट बेटर आपको समराइजेशन नहीं दे सकता भाई, सब कुछ एक जगह पे दे दिया मैंने। ये एक्वायरर के बुक्स में बात किया। अब डी मर्जर में कभी-कभी एग्जाम में एक्वायरी के अकाउंटिंग भी पूछता है कि एक्वायरी कैसे अकाउंटिंग करेगा। एक्वायरी मतलब सेलिंग कंपनी। डी मर्जर में क्या होता है, चार डिवीजन में से एक डिवीजन बाहर चले गया फॉर एग्जाम्पल, बराबर, तो वो जिस कंपनी से बाहर जा रहा है वो अकाउंटिंग क्या करेगा, वो उसके लिए बहुत सिंपल है, असेट बाहर इसलिए क्रेडिट, लाइबिलिटी बाहर इसलिए डेबिट। जब कोई चीज बाहर जाएगी तो कैरिंग अमाउंट पर बाहर जाएगी, और बाहर जाने वाले कंपनी का जो डिफरेंस आएगा वो जाएगा कैपिटल रिजर्व के अंदर, सिंपल। इसके लिए बस कभी पीसी का इनफ्लो मत रिकॉर्ड करना, बिकॉज पीसी इस पुराने कंपनी को नहीं, कंपनी के शेयर होल्डर्स को मिलता है, तो ये लोग पीसी का इनफ्लो रिकॉर्ड नहीं करते। तो एक्वायरी के बुक्स में दोनों case, demerger not under common control हो या डीमर्जर अंडर कॉमन कंट्रोल हो, एक्वायरी की अकाउंटिंग एंट्री सेम है दोनों केस में। हो गया, ठीक है। बिजनेस कॉम्बिनेशन में last part reverse acquisition. Reverse acquisition में क्या होता है, सपोज मैंने मरू लिमिटेड को एक्वायर किया, एम आर यू मेरी वाइफ का नाम शॉर्ट फॉर्म, तो उनको मैंने एक्वायर किया। तो रिवर्स में क्या होता है, नॉर्मली लगता है कि मैं एक्वायर वो एक्वायरी, बट अपन पीसी में इतना कुछ दे बैठते हैं कि मरू becomes the accounting acquirer and I become the accounting acquiree. तो रिवर्स एक्विजिशन में सबसे पहले मालूम करना होता है कि रिवर्स एक्विजिशन है। वो हिंट कैसे मालूम करते हैं मैंने आपको बताया हुआ है, बराबर। एक बार आपको मालूम पड़ जाए कि रिवर्स एक्विजिशन है तो जो क्वेश्चन में पीसी दिया वो काम का नहीं है। फिर आपको निकालना होता है डीम्ड पीसी। डीम्ड पीसी मतलब अगर मरू लिमिटेड ही मुझे एक्वायर करता तो मुझे कितना पीसी देता, उसको बोलते हैं डीम्ड पीसी, अकाउंटिंग पीसी, वो आपको निकालना पड़ेगा। सेकंड, जब आईएनए टेक ओवर करोगे तो आईएनए तो फेयर वैल्यू पे टेक ओवर करना, बट किसके आईएनए टेक ओवर हो रहे हैं इधर, क्योंकि हमने मरू को एक्वायरर माना है तो यहाँ फिर मेरे आईएनए टेक ओवर होंगे, एक्वायरी के आईएनए, अकाउंटिंग एक्वायरी के आईएनए टेक ओवर होंगे। तो मेरा आईएनए कौन से वैल्यू पे टेक ओवर होंगे, फेयर वैल्यू पे टेक ओवर होंगे। और यहाँ भी जब डिफरेंस आएगा तो गुडविल जीबीपी के अंदर ही जाएगा, ठीक है। तो ये मैंने आपको समराइज करवाने का ट्राई किया सब कुछ। मुझे उम्मीद है कि आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। हेल्पफुल रहेगा तो एक छोटा सा कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि it was helpful, motivates me to make more, more such summary videos. Okay, तो ये आपके लिए है। मैं यूट्यूब पे इसको रखूंगा, फाइल को Telegram पे डाल दूंगा, डाउनलोड करो और एक बार फिर से खुद से भी गो थ्रू कर लेना। मेरे बताने में खुद के पढ़ने में फ़र्क होता है। मैंने बताया आपको फटाफट फटाफट, जहां आपको लगा कि मेरे को थोड़ा पॉज लेने की ज़रूरत है, आप फटाफट से डाउनलोड करो नोट्स और एक बार खुद रेफर कर लेना, ठीक है। तो I hope this was helpful. शुक्रिया everyone, thank you so much, bye bye everyone, take care, see you all, bye bye.